इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे IRCTC के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया ड्यूरिंग मार्केट आवर्स में। तो चलिए देखते हैं नंबर्स कैसे रहे। तो पहले बीओडी के आउटकम की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट हुई, जिसमें कि standalone plus consolidated results हैं along with the limited review reports. उसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई न्यूज़ नहीं है। तो चलिए देखते हैं IRCTC के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में बात करेंगे हम लोग। क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा थर्ड कॉलम में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही बहुत ही जल्दी अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पर मिलेगा। तो रेवेन्यू की बात करें जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 1001 करोड़ का था, वो इस बार 1120 करोड़ पे आ गया, और क्वार्टर फोर में 1154 था, वो इस बार 1120 करोड़ पे आ गया। तो क्यू ऑन क्यू तो रिवेन्यू थोड़ा सा डाउन है, बट ईयरली बेसिस पे एक ग्रोथ देखने को मिल रही है। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो 1175 करोड़ का एस्टिमेट लगाया गया था, जो कि बीट नहीं कर पाए नंबर्स। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से नंबर्स नहीं है। अदर इनकम आप ऐड करेंगे रिवेन्यू में तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 1040 करोड़ से 1171 पे आ गई। क्वार्टरली 1187 से 1171 पे, तो क्यू ऑन क्यू एक डिप है और ईयरली बेसिस पे एक ग्रोथ देखने को इस बार मिल रही है। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें कंपनी के खर्चों की, तो ईयरली इनकम बढ़ी थी तो एक्सपेंसेस भी 676 से 761 पे आ गए। क्वार्टरली इनकम डाउन है तो एक्सपेंसेस भी 813 से 761 पे आ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। बट अगर आप देखेंगे तो इस बार एज एन एक्सेप्शनल आइटम एक 2 करोड़ की एडजस्टमेंट हुई, हुई है, जो कि कंपनी के प्रॉफिट्स में एड ऑन किए गए और क्वार्टर फोर में 7 करोड़ के थे। तो डिस्कस करते हैं after all the adjustment of exceptional item and taxes company को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में कंपनी को 230 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 307 पे आ गए, और क्वार्टर फोर में 284 के प्रॉफिट थे, वो इस बार 307 पे आ गए। तो इस बार के प्रॉफिट क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो जो एस्टिमेशन लगाया गया था प्रॉफिट को लेके वो 308 करोड़ का लगाया था, तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से नंबर्स नहीं है, थोड़े बहुत कम देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 2.90 से 3.85 पे आ गया ईयरली, और 3.55 से 3.85 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़े सेम ईपीएस में भी तेज़ी देखने को मिली। तो ओवरऑल रिजल्ट्स तो काफ़ी अच्छे हैं, बट मार्केट की जो उम्मीदें थी उसको नंबर्स बीट नहीं कर पाए। तो मार्केट के रिएक्शन की बात करें तो देख सकते हैं आप मार्केट का भी एक नेगेटिव रिएक्शन है थोड़ा सा 0.43%। तो बिल्कुल बहुत जल्दी रिकवरी हो सकती है इसमें। तो आपके पास IRCTC के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।